नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि hald sr tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, hald sr tablet को कैसे लेना चाहिए और hald sr tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि hald sr tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। hald SR एक ब्रांड नेम है। hald sr tablet के अंदर एक्टिव इंग्रेडिएंट प्रोजेस्टेरोन होता है। hald sr tablet 200 mg, 300 mg व 400 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। hald sr tablet एक सस्टेन्ड रिलीज टैबलेट है जो शरीर में धीरे-धीरे घुलती है और सस्टेन्ड रिलीज दवाओं का असर लंबे समय तक रहता है। प्रोजेस्टेरोन एक फीमेल हार्मोन है जो महिलाओं के मासिक धर्म को नियमित करने में मदद करता है। प्रोजेस्टेरोन हार्मोन प्रेगनेंसी के दौरान भी बहुत ही जरूरी होता है। प्रोजेस्टेरोन हार्मोन महिलाओं के गर्भाशय को प्रेगनेंसी के लिए तैयार करता है। जिन महिलाओं को बच्चे पैदा नहीं हो रहे हैं, ऐसी महिलाओं को भी डॉक्टर hald sr tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। महिलाओं में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी होने पर महिलाओं को प्रेग्नेंट होने में परेशानी हो सकती है। महिलाओं के मासिक धर्म अनियमित हो सकते हैं और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी बहुत ज्यादा होने पर मासिक धर्म का आना बंद भी हो सकता है और प्रेगनेंसी के दौरान प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी होने की वजह से महिलाओं में मिसकैरेज होने का जोखिम अधिक हो जाता है या बच्चा 9 महीने पूरे होने से पहले भी हो सकता है। hald sr tablet का उपयोग महिलाओं में प्रेगनेंसी के दौरान होने वाली कॉम्प्लिकेशन से बचने के लिए और महिलाओं के मासिक धर्म को नियमित करने के लिए और महिलाओं में हार्मोन असंतुलन होने पर hald sr tablet का उपयोग किया जाता है। महिलाओं में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी होने पर सिरदर्द रहना, स्वभाव चिड़चिड़ा व उदास रहना, लगातार वजन बढ़ना, प्रेग्नेंट होने में परेशानी होना, मासिक धर्म अनियमित होना, नींद न आना, तनाव व चिंता रहना और त्वचा में सूखापन होना आदि लक्षण महिलाओं में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी होने की वजह से हो सकते हैं। side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर महिलाओं में hald sr tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट महिलाओं में hald sr tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्द होना, चक्कर आना, नींद अधिक आना, शरीर में थकान होना, स्वभाव में बदलाव होना, आंखों में धुंधलापन होना, कब्ज होना, दस्त होना, पेट में दर्द होना, पेट में भारीपन होना, सीने में जलन होना, रात में पसीना अधिक आना, महिलाओं की वजाइना से डिस्चार्ज होना, वजाइना में सूखापन होना, हाथों व पैरों में सूजन होना और महिलाओं की ब्रेस्ट में दर्द होना आदि side effects Hald SR tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि hald sr tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। Hald sr tablet को खाना खाने से एक घंटे पहले या खाना खाने के एक घंटे बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र की ज्यादातर महिलाओं को डॉक्टर hald SR 200 mg से लेकर hald SR 300 mg tablet को दिन में एक बार और रात को सोते समय लेने की सलाह देते हैं। जरूरत पड़ने पर डॉक्टर कुछ महिलाओं को hald sr tablet को दिन में दो बार सुबह व शाम को भी लेने की सलाह दे सकते हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं को डॉक्टर प्रेगनेंसी के पहले तीन महीने तक ही hald sr tablet को लेने की सलाह देते हैं और प्रेग्नेंट महिलाओं में प्रेगनेंसी के तीन महीने पूरे होने के बाद hald sr tablet को बंद करने की सलाह देते हैं। Hald sr tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ महिलाओं में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको hald sr tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि hald sr tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर, डीप वेन थ्रोम्बोसिस होने पर, पल्मोनरी एम्बोलिज्म होने पर, स्तन कैंसर होने पर, वजाइनल ब्लीडिंग होने पर, लकवा लगने पर और दिल का दौरा पड़ने पर hald sr tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना hald sr tablet को नहीं लेना चाहिए। स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर hald sr tablet को लेने की सलाह तभी देते हैं जब hald sr tablet का देना बहुत ही जरूरी हो। वैसे hald sr tablet मां के दूध में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है, लेकिन अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि hald sr tablet स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं। इसलिए स्तनपान करा रही महिलाओं को hald sr tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका hald sr tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।